Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। जब भी हम मेडिकल स्टोर से पेट की गैस को ठीक करने का कैप्सूल या टेबलेट खरीदते हैं तो उन टेबलेट के नाम के आगे हमें डी, डी एस आर, एल या एल एस इनमें से कोई भी एक लिखा हुआ मिलता है और इनको देखने से हमें काफ़ी कन्फ्यूजन होता है, साथ ही क्यूरियोसिटी भी होती है कि ये सभी क्यों लिखा है, इनका मतलब क्या होता है। तो आज के इस वीडियो में इन्हीं सब का मतलब जानेंगे, साथ ही हम जानेंगे जो सभी गैस की दवाइयाँ हैं इनका प्रॉपर यूज क्या होता है और किन किन स्थितियों में इसे डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। तो सबसे पहले इन सभी की फुल फॉर्म को जान लेते हैं, इनका मतलब क्या होता है। तो इसमें सबसे पहले जो डी है इसका मतलब होता है डोमपेरिडोन, डी एस आर इसका मतलब होता है डोमपेरिडोन सस्टेन रिलीज फॉर्म में मिलाया गया है, एल मतलब लिवोसल्प्राइड तथा एल एस इसका मतलब भी लिवोसल्प्राइड होता है और यह सभी दवाओं के नाम है। इन्हें हम यहाँ पर एग्जाम्पल से समझ लेते हैं जिससे कि समझने में थोड़ी आसानी होगी। सबसे पहला एग्जाम्पल है ओमी डी, ये एक ब्रांड नेम है जो पेट की गैस को ठीक करने का कैप्सूल है। इसमें ओमेप्राजोल तथा डोमपेरिडोन ये दोनों दवाइयाँ मिलाई जाती है। तो जो यहाँ पर डी है यह डोमपेरिडोन के लिए स्टैंड करता है। दूसरे एग्जाम्पल में Pantop dsr जो बहुत ही पॉपुलर है, आपने कभी ना कभी यूज़ लिया होगा, जिसमें पेंटोप्राजोल तथा डोमपेरिडोन ये दोनों दवाइयाँ मिलाई जाती है। और जो dsr है डोमपेरिडोन सस्टेन रिलीज फॉर्म के लिए लिखा गया है, इसमें जो डोमपेरिडोन है धीरे धीरे रिलीज होता रहता है। अगला एग्जाम्पल है rablet l, जिसमें रेबेप्राजोल तथा लिवोसल्प्राइड होता है और ये एल लिवोसल्प्राइड के लिए लिखा गया है। और लास्ट एग्जाम्पल है Pantop ls, जिसमें पेंटाप्राजोल तथा लिवोसल्प्राइड होता है और ये जो एल एस है ये लिवोसल्प्राइड के लिए लिखा गया है। तो अभी तक आप जान पाए होंगे कि ये डी, डी एस आर, एल तथा ls kya hota hai. जब भी दवा कंपनी द्वारा दवा को नाम दिया जाता है तो उसमें दवा का जो मूल नाम है, जो जेनरिक नेम है, वह लिया जाता है, साथ ही कंपनी की कुछ पहचान ली जाती है। इस तरह से ब्रांड नेम बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर जो डी, डी एस आर, एल तथा एल एस है, ये सभी दवा की एक पहचान हो गई, इसी कारण से ये सब लिखे गए हैं। उम्मीद है अब आप इसको अच्छी तरह से समझ पाए होंगे, आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। अब हम जान लेते हैं यह जो सभी दवाइयाँ हैं किन किन समस्याओं में प्रयोग ली जाती है। पेट की गैस को ठीक करने के लिए इनका प्रयोग लिया जाता है, सभी को पता है। लेकिन इसके अलावा भी अगर किसी व्यक्ति को उल्टी हो रही हो, पेट में तथा आहार नाल में जलन हो रही हो, पेट फूला हुआ लग रहा हो, पेट गुब्बार सा हो रहा है, अंदर से पेट में प्रेशर लग रहा हो, खाने का मन नहीं कर रहा हो, इस तरह की समस्या होती है तो जो सभी चारों दवाओं के बारे में हमने जाना था यह सभी डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और इन्हें हम पीपीआई प्रोटॉन पंप इनहिबिटर दवाइयाँ भी कहते हैं, क्योंकि इसमें ओमेप्राजोल, पेंटाप्राजोल तथा रेबिप्राजोल है, ये पीपीआई दवाइयाँ ही हैं और साथ में डोमपेरिडोन तथा लिवोसल्प्राइड मिलाया गया है। जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर दवाइयाँ हैं ये हमारे पेट में एक्स्ट्रा एसिड के सेक्रेशन को रोक देती है, जिससे कि पेट में गैस नहीं बनती, आहार नाल में जलन नहीं होती। और जो डोमपेरिडोन तथा लिवोसल्प्राइड है ये दवाइयाँ हमारी इंटेस्टाइन की पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को बढ़ा देती है, जिससे कि जो पेट में पड़ा हुआ खाना है जल्दी से बाहर निकल जाए और पेट पे जो प्रेशर पड़ रहा है, जो जलन हो रही है, जो उल्टी जैसा लग रहा है, वो सभी बंद हो जाए। इस तरह से दवाइयाँ काम करती है और इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इन दवाओं को दिया जाता है।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। छोटा सा वीडियो था लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो था। कंफ्यूजन तथा क्यूरियोसिटी दोनों को क्लियर करने वाला वीडियो था। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा नई टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।